Hello guys, my name is Amit Kumar और मैं इलेक्ट्रॉनिक्स ग्रेजुएट हूँ। तो मैं आपको कुछ अभी जो अपन इंजीनियरिंग college से पास आउट होने वाले हैं उनके लिए मैं कुछ सजेशंस लेकर आया हूँ। क्योंकि अभी जब पास आउट करते हैं तो हमारे पास क्या नीड होती है सबसे पहले कि कोई जॉब सिक्योर किया जाए। और जॉब सिक्योर करने के लिए मुझे हमेशा क्या नीड होती है कि कि टेक्निकल पार्ट तो सब क्लियर कर ले जाते हैं, लेकिन उसके लिए मुझे नीड किसकी होती है तो aptitude पार्ट की। और ऐसा नहीं है कि aptitude पार्ट बस हमें college placement के लिए चाहिए या फिर या फिर और कुछ जॉब्स के लिए, गेट के लिए ही, क्योंकि aptitude हमें एक लाइफ का वे सिखाती है कि कैसे हमें आगे क्या करना है। चीज़ों को समझने में, चीज़ों को देखने में एक एक तरीका बताती है कि aptitude क्या है। Aptitude हमें पहले से पता होती है कि जैसे आप देखोगे इसमें क्या पढ़ने क्या होता है aptitude में, percentage, profit and loss, simple interest and compound interest, जो ये सब बेसिक चैप्टर्स हैं। जो बेसिक चैप्टर्स हम कहाँ से पढ़ते आ रहे हैं तो एट नाइन टेन में से हम पढ़ते आ रहे हैं। ये सारे टॉपिक्स हम एट नाइन टेन में पढ़ चुके होते हैं, लेकिन इनको हम क्या एक लॉन्ग वे में पढ़ते हैं। लेकिन मुझे अभी हमें क्या नीड होती है कि जल्दी जल्दी सीखा जाए, और जल्दी जल्दी सीखा जाए इसके लिए क्या होगा कि आपको aptitude को एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक वे में, शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में आपको सोल्व करना सीखना होगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा कि मैं आपको यहाँ पर भी कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, जो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। तो मैं आपको aptitude के कुछ फ़ायदे बताऊँगा और हमें ये college placement से लेके गेट और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट गवर्नमेंट जॉब्स सारे के रिलेटेड मैं aptitude की इंपॉर्टेंस बताऊँगा कि क्या क्या चीज़ें नीड होती है aptitude में। अब फर्स्ट ऑफ बात फर्स्ट ऑफ ऑल ये बात रही कि aptitude की अभी मुझे क्यों नीड पड़ी और ऐसा हमें क्यों पढ़ना चाहिए कि अभी ज़रूरी क्यों है, इस साल ज़्यादा ज़रूरी क्यों पड़ रही है। कि अभी देखो कि अभी placement का जो सीन जो अभी चलने वाला है, क्योंकि अभी बहुत सारे placement हो चुके हैं, उनको भी बहुत सारी कंपनी बोल रही है कि अब कैंसिल हो गया है कि आपका placement आपको कंपनी हायर नहीं कर रही है इस साल placement होने के बाद भी। और मुझे इस साल भी placement चाहिए। Placement तो हर हर हाल में हम सबको चाहिए, क्योंकि हम चार साल क्या करते हैं college से पढ़ते हैं, वहाँ से हमको placement चाहिए। अब placement चाहिए तो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे अगर कोई चीज़ का फर्स्ट पार्ट करना है तो कोई कंपनी आती है तो कंपनी का सबसे पहले नीड क्या होता है, उसका पहला सबसे पहले क्या होता है, aptitude लेती है। और aptitude के बाद भी टेक्निकल राउंड स्टार्ट होते हैं। तो मुझे फर्स्ट तो ये पार्ट का ये पार्ट पास करना पड़ेगा। आप बहुत सारे ऐसे देखते होंगे, बहुत सारे लड़के ऐसे देखते होंगे जो क्लास के टॉपर्स हैं, मतलब देख लो कि बहुत सारे ऐसे टॉपर्स आपको दिख जाएंगे अपने क्लास में, मैं आप अपने क्लास में भी देख सकते। तो यहाँ पे आप ये देखेंगे कि बहुत सारे टॉपर्स होते हैं जो फर्स्ट राउंड ही क्लियर नहीं कर पाते हैं। मीन्स फर्स्ट राउंड क्या कि मीन्स फर्स्ट राउंड aptitude ही क्लियर नहीं कर पाते तो टेक्निकल राउंड तक पहुँच ही नहीं पाते हैं। और अभी हमें नीड क्या है, क्योंकि अभी क्या चल रहा है, अभी कोरोना है, मीन्स दो तीन महीने तो हमें कोरोना ने ले डूबा, ठीक है, दो तीन महीने। इसके लिए क्या कंपनियां भी आ, आएगी भी इस साल college में बहुत कम आएगी, आएगी भी तो बहुत कम कम को लेके जाएगी। मीन्स जो पहले ऐसे मान लीजिए टी सी एस होती थी या एसेंचर होती थी, तो ये सब क्या करती है, सब मास रिक्रूटमेंट करती थी कि मतलब बहुत सारे आगे दो तीन सौ बच्चे लेके चले गए। जैसे जैसे बहुत सारे college मैं जानता हूँ वहाँ से दो दो तीन तीन सौ टी सी एस में या फिर एसेंचर में सौ के इतने अप्रोक्स बच्चे क्या प्लेस्ड होते थे। लेकिन इस साल क्या हुआ, कोरोना से इकोनॉमी में बहुत इफेक्ट पड़ी है। तो इफेक्ट पड़ी है तो ये सब कंपनी तो आएगी, नीड तो होगी, इनको भी नीड होगी कि कुछ बच्चे लें जो क्रीम है। तो क्रीम कहाँ से पता चल गया? तो सबसे अभी देखोगे कोई भी चीज़ का टी सी एस तो आयोन डिजिटल में खुद का ही करवाती है, पूरा का पूरा प्रोसेस करवाती है। एसेंचर college में आती है तो college में आकर वो आपको पूरा पूरा पहले फर्स्ट राउंड aptitude क्लियर करवाती है और फिर आगे जाके आप टेक्निकल राउंड में जाते हो। तो मैं यहाँ पे आपको ये बताने की चीज़ कर कोशिश कर रहा हूँ कि aptitude हमें नीड अभी क्यों पड़ी। अब देखिए कि aptitude की चीज़ क्या है। अब देखो आप अगर जो फर्स्ट राउंड क्लियर कर ले जाते हो, फर्स्ट राउंड क्लियर करने का मतलब कि अगर जो आप college एक college में हो, उस college में लगभग चौदह सौ बच्चे हैं। अगर मेनली कोई भी प्राइवेट college या फिर government college में भी पढ़ते हो तो उसमें सेवन टू एट हंड्रेड बच्चे होते हैं। और सबका टारगेट होता है कि फर्स्ट जो भी कंपनी आती है उसमें प्लेसमेंट होने का, प्लेस्ड होने का। अब देखो फर्स्ट कंपनी क्या आती है जो मास रिक्रूटमेंट, टी सी एस आएगी, एसेंचर आएगी या फिर इससे से बड़ी बड़ी कंपनी जो भी आएगी, कोई भी चाहता है कि फर्स्ट जो कंपनी है उसमें प्लेस्ड होकर टेंशन फ्री रहे, क्योंकि स्टार्टिंग में आती है सितंबर अक्टूबर के आसपास फर्स्ट कंपनी आना स्टार्ट हो जाती है। इस साल तो थोड़ी लेट भी आ, आ सकती है, तो पता नहीं हो तो। तो क्या अब देखिए फर्स्ट कंपनी आती है कि आपकी कोई फर्स्ट कंपनी आई, अगर फर्स्ट कंपनी में आप जल्दी से सिलेक्ट हो जाते हो तो आप टेंशन फ्री रहोगे। और इस साल आपको प्लेसमेंट लेने के लिए, जैसे मान लो कि 2020 है, 2020 जिनका जॉब 2021 में लगने वाला है या फिर 2019 के थे जिनका 2020 में जॉब लगने वाला था, लगने लग भी सकता है अभी तो कह नहीं सकते कि पूरा क्या होगा आगे क्या सीन है। तो उनके लिए क्या क्या नीड होगा कि, कि उनको टॉप बनना होगा, मीन्स टॉपर बनना होगा। अब आपको टेक्निकल टॉपर बनने से आपको जॉब नहीं मिलेगी।
Go.
अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि टेक्निकल टॉपर कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर जो हम चार साल फोर इयर्स तक हम टेक्निकल पढ़ते हैं तो हमें क्या होता है, हमें एक बेसिक नॉलेज होता है टेक्निकल का, जिससे हम क्या कर पाते हैं कि उससे हम जो नॉर्मल जो क्योंकि आती है कोई कंपनी तो नॉर्मल नॉर्मल छोटी छोटी क्वेश्चन ही पूछती है, तो उससे हम टेक्निकल तो निकाल निकाल लेते हैं। टेक्निकल का जो भी क्वेश्चन आता है हम उसे क्लियर कर ले जाते हैं। लेकिन टेक्निकल तक हमें पहुँचने के लिए पहले क्या नीड होती है, aptitude, जो बेसिक, जो aptitude में क्या आएगी, reasoning भी आती है, थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत जनरल नॉलेज भी आ जाती है। तो aptitude में यहाँ मेन पार्ट हुआ कि आपको पहले ये क्लियर करना पड़ेगा, मीन्स आपको सेकेंड राउंड में जाने के लिए आपको aptitude क्लियर करना पड़ेगा। अब देखिए ये नहीं मैं बोल रहा हूँ कि aptitude आती नहीं है, aptitude हमें सबको आती है। अगर देखा जाए तो इनमें क्या क्या टॉपिक होती है, तो percentage, profit and loss, S I and C I. ये सब मेन मेन टॉपिक्स होती है जो ये आती है aptitude में। बहुत सारे और, और भी टॉपिक है जो मैं आपको आगे धीरे धीरे बताऊंगा। अब देखिए ये क्या होता है, ये सब हम पढ़ चुके हैं, पहले से हम आ चुके हैं, पढ़ते धीरे धीरे सब पढ़ पढ़ चुके हैं, लेकिन ये हमें डिटेल्स में पता है। हमें अगर बोला जाएगा एक घंटा टाइम दिया जाए तो हम सारा एक क्वेश्चन को आधे घंटे में करके सोल्व कर जाएंगे, जैसे हम एट नाइन टेन में करते आए थे। लेकिन मुझे अभी क्या चौदह सौ बच्चों में से सौ बच्चों में आना है, इन तेरह सौ को हराना है। इस तेरह सौ को डिफीट करोगे, सौ के अंदर आओगे, तभी आपका college placement होगा। और भी फर्स्ट फर्स्ट कंपनी में चाहिए तो आपको अंडर हंड्रेड इस साल चाहिए। तो उसके लिए आपको aptitude बहुत फास्टली सॉल्व करना होगा और उसके लिए क्या सीखना होगा आपको, ट्रिक्स। क्योंकि सारे क्वेश्चन, कुछ कुछ क्वेश्चन तो, क्योंकि वो क्या चाहते हैं, कोई भी कंपनी आती है ना तो ये नहीं चाहती है कि आप देखो आप पूरे को एक एक लॉज पूरे ये में सोल्व करो, पूरा एक पेज में सोल्व करो। आओ देखो, मतलब एक नॉर्मल सी एक अप्रोच होनी चाहिए कि आप देखो क्वेश्चन को कैसे समझ सकते हो। जैसे वहाँ पे आप जाके क्या करोगे, प्रोग्रामिंग करोगे या फिर कोडिंग या फिर कुछ डेवलपमेंट में जाओगे, तो अलग अलग वहाँ पे आपको एक थिंकिंग वे चाहिए, वहाँ पर उनको एक सोचने का तरीका चाहिए। वो सोचने का तरीका कहाँ से देखते हो, aptitude से देखते हैं कि आप कैसा सोच रहे हो किसी चीज़ के बारे में, आपकी थिंकिंग कैसी है। वहाँ हम aptitude से ये सब चीज़ें सीखते हैं। अब तो देखो ये मैं placement के बारे में बात कर रहा था। अब देखो aptitude के और फ़ायदे क्या क्या हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि, कि ऐसा नहीं है कि बस college placement तक ही aptitude की काम होती है और अब इसके बाद काम नहीं होती है। अब मान लो college से निकलने के बाद दो चीज़ होता है, या तो हम प्लेस्ड हो गए होते हैं या तो हम अनप्लेस्ड रहते हैं, या फिर हम गेट की प्रिपरेशन करते हैं, गेट, आईईएस और government एग्जाम्स, इनके हम प्रिपेयर प्रिपरेशन करते हैं college निकलने के बाद। अब देखो प्लेस्ड हो गए तब तो मुझे एक लॉजिकल वे में समझ में आ गया चीज़ें क्या करनी है नहीं करनी है, लेकिन उसके आगे भी हम चाहते कोई अच्छी और कंपनी में बैठे तो वहाँ भी जाओगे तो फिर आपके एक्सपीरियंस बेसिस पे और आपके एक थिंकिंग वे अच्छी होनी चाहिए, तो उसके लिए aptitude आपको पढ़ते रहना चाहिए, वो चीज़ होती है। लेकिन आप अगर जो अनप्लेस्ड हो, placement नहीं मिली किसी तरीके से, college में नहीं मिली placement, और इस साल जैसा लग रहा है कि कोरोना का जो इफेक्ट है बहुत सारे बच्चे अनप्लेस्ड रह सकते हैं, मतलब क्योंकि नहीं आएगी, मास रिक्रूटमेंट होगा नहीं तो बच्चे बहुत सारे placement नहीं होंगे, placement होंगे भी तो बहुत लेट होंगे। तो ये क्या होगा, अनप्लेस्ड हो तो आपको फिर मार्केट में जाना पड़ेगा, और मार्केट की भी यही स्ट्रेटजी होती है कि आपको क्या, कि आपको पहले एक एक फिर एक एक राउंड फिर से क्लियर करना पड़ेगा। एक एक राउंड क्लियर करने के मतलब जैसे ऐसे आप देखोगे तो एम कैट हो गया, को क्यूब्स हो गए, तो ये क्या करवा के देती है, अगर जो देखोगे आप इन पर फोकस करोगे, को क्यूब्स और एम कैट क्या करवा के देती है कि ये aptitude ही टेस्ट करते हैं, aptitude के साथ reasoning, इंग्लिश और आपकी टेक्निकल नॉलेज, ये सारा चीज़ बस टेस्ट करके दे देते हैं और ये तो देखिए यहाँ पे क्या एम कैट या कोक्यूब से क्या करते हैं, ये aptitude ही करवाते हैं। ये पहले फर्स्ट राउंड आपको क्लियर करवाते हैं और फिर सेकेंड राउंड के लिए कंपनी में आपको सजेस्ट करते हैं कि आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो मार्क्स के अकॉर्डिंग आप देखो इनको एक फ़ी पे कर रहे हो, तो क्या कर रहे हो, इनको एक फ़ी पे करते हो और फिर आपको ये कंपनी में भेजते हैं। लेकिन इनमें इनसे अच्छा है कि आप खुद ही मार्केट में जाओ। अगर ये होता है कि बोलते हैं कि ये करवा के देते हैं, लेकिन ये कुछ ऐसा करवाते नहीं है। ये क्या करते हैं, बस aptitude लेते हैं, aptitude का टेस्ट लेते हैं और बाकी कंपनी को अब ये ये करते हैं, आपका रेज्यूमे फॉरवर्ड कर देते हैं। अब वहाँ से आपको वहाँ से देखना होता है कि कौन से कंपनी में लें नहीं लें, फिर ये भी बहुत सारा मतलब इनमें प्रोसेस हो जाता है। अगर जो आप नॉर्मली अनप्लेस्ड होकर मार्केट में जाते हो बहुत सारी कंपनी तो ऑफ कैंपस भी लेती है, बहुत सारी कंपनी का ऑफ कैंपस भी होता है जो बहुत सारे कॉलेजों में चलते रहता है, जैसे इन्फोसिस हो गया, विप्रो हो गया, या फिर और भी बहुत सारी जो कंपनियां हैं जो क्या करती है तो ऑफ कैंपस लेती है। तो ऑफ कैंपस में भी आपको फर्स्ट राउंड क्या क्लियर करना पड़ेगा, aptitude. तो इसीलिए अभी हमें बहुत इस साल तो ज़्यादा नीड है और aptitude हमें आना ही चाहिए। तो aptitude aptitude हमें बहुत हमारे जॉब का फर्स्ट स्टेप है। अगर देखो तो फर्स्ट स्टेप है हमारे, कोई भी जॉब लेना है स्टार्टिंग में आपको फर्स्ट जॉब लेना है तो ठीक। अब देखो यहाँ पे क्या होता है कि ये तो होगी कि प्लेस्ड और अनप्लेस्ड रह गए तो भी हमें aptitude की काम आती है। अब देखो कितने ऐसे कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको क्या होता है कि कुछ की लगन होती है कि नहीं मुझे गवर्नमेंट जॉब ही करना है, और गवर्नमेंट जॉब भी करना है उनको कहाँ गवर्नमेंट जॉब करनी है, तो उनको गवर्नमेंट जॉब टेक्निकल में करनी है। बहुत सारे तो टेक्निकल और कुछ होते हैं नॉन टेक्निकल में भी चले जाते हैं। तो मान लो टेक्निकल में जाते हैं तो उनको क्या उनको क्या होता है, एक एक बेनिफिट यहाँ से ले सकते हैं। क्या बेनिफिट ले सकते हैं, क्योंकि देखो टेक्निकल का क्वेश्चन अगर कोई भी आप टेक्निकल एग्जाम देते हो तो उसमें क्या होता है, टेक्निकल का क्वेश्चन एक अच्छे लेवल का दिया जाता है। मीन्स एक लेवल बहुत ही अच्छा लेवल होता है कि मीन्स आप अगर ढंग से चार साल पढ़े हो तो उस टेक्निकल को निकाल ले जाओगे। लेकिन उसमें एक पार्ट क्या आता है, aptitude भी आता है, जो पंद्रह से बीस मार्क्स का तो नॉर्मली होता ही होता है। तो नॉर्मली पंद्रह से बीस मार्क्स होता है। अब अगर जो चार साल ढंग से पढ़े हो, चीज़ें ढंग से की हो, तो टेक्निकल तो आपको आता होगा। ये तो है कि आप अगर गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन करने जा रहे हो तो आपको टेक्निकल आता है ढंग से, लेकिन आप उस टाइम पे भी नॉन टेक पार्ट में फोकस नहीं किए। जो नॉन टेक पार्ट में क्या आता है, aptitude आ गया, reasoning आ गया, जी के जी एस आ गया, ऐसा जो हर एग्जाम में कुछ ना कुछ वेटेज रखता ही रखता है। ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं होता जिसमें नहीं होता। बहुत सारे कम एग्जाम ऐसे होते हैं जैसे एटलीस्ट गेट में भी कितने मार्क्स का आता है, तो फिफ्टीन मार्क्स का नॉन टेक आता है। अब देखो अगर जो आप college से निकलते टाइम ही अगर जो अपना aptitude सही कर लेते हो, और यहाँ पे जो aptitude आते हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम्स में या फिर गेट में जो aptitude आते हैं, जो बहुत ही लो लेवल तो नहीं बोलूँगा, लेकिन एक मीडियम लेवल का आता है। जो मीडियम लेवल का आता है तो उसमें आप क्या कर सकते हो, ईजिली आप उसको कैच कर सकते हो। और उस कैच करने के बाद आप देखो, आप कितना अगर टेक्निकल बंदा टेक्निकल सेवेंटी सही कर रहा है, सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी, तो वो यहाँ पे लैग कर जाएगा। लेकिन अगर वो सेवेंटी सही कर रहे हो और यहाँ पंद्रह से बीस मार्क्स आ रहा है, यहाँ से आप अगर जो दस से पंद्रह मार्क्स के बीच में भी ले आते हो तो आपके पास एक क्या है, एक एज आ जाता है। मीन्स आप एक किसी से दस मार्क्स से ज़्यादा एक्स्ट्रा हो। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि aptitude की हमें क्यों नीड है, अगर जो हम college से भी प्लेस्ड नहीं हो रहे या college से निकल रहे हैं तो। और बहुत सारे government exam, जितने भी government exam होते हैं ना, उनमें तो आप देख लेना कोई भी कुछ ना कुछ वेटेज होता ही होता है aptitude का। अब देखो मैं, मैं यहाँ पे आपको क्या कहने वाला हूँ कि aptitude की मैं आपको थोड़ी सी जो मुझे नॉलेज है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं, मैं बहुत अच्छा aptitude करवाता हूँ या करवाऊँगा। आपको अगर अच्छी लगेगी तो आप मेरे साथ बने रहना, ठीक है। और मैं आपको क्या करवाने वाला हूँ कि यहाँ पे मैं कुछ डेली aptitude की क्लासेज लूँगा। ये नहीं कि मैं आपको एन टी पी सी या एस एस सी या बड़े-बड़े जो एग्जाम होते हैं नॉन टेक के, मैं उस लेवल तक लेके जाऊँगा, क्योंकि मुझे पता है कि मैं खुद एक ग्रेजुएट हूँ और मैंने खुद गेट की भी एग्ज़ाम दी है, तो मुझे पता है कि किस लेवल तक, और बहुत सारे government exam भी दे रहा हूँ टेक्निकल की, तो मुझे पता है कि aptitude की किस लेवल तक मुझे लेके जानी है यहाँ से। तो मैं आपको क्या करूँगा कि कल से, आज से तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि aptitude की क्यों नीड पड़ी है, कि क्या ज़रूरी है अभी aptitude के हमारे लिए। तो मैं कल से क्या करूँगा, आपको डेली एक एक क्लास, एक एक क्लास मतलब अगर परसेंटेज का, जैसे मान लो कि फर्स्ट टॉपिक परसेंटेज स्टार्ट किया, तो ये नहीं कि मैं आपको बीस लेक्चर या पंद्रह लेक्चर दे दूंगा ताकि आप खुद ही बोर हो जाओ। मैं आपको मैक्सिमम चार से पाँच लेक्चर दूंगा, चार से पाँच लेक्चर थर्टी मिनट। अब देखो चार से पाँच टॉपिक, चार से पाँच वीडियोज़ दूंगा, मतलब डेली डेली चार एक, एक दिन में एक वीडियो दूंगा, आपको थर्टी मिनट का दूंगा, तो ज़्यादा आपको इफेक्ट भी नहीं पड़ेगी। और सभी क्वेश्चन को मैं ट्रिक, ट्रिक बेसिस पे करवाऊंगा, जहाँ पे ट्रिक बेसिस होगी ट्रिक लगेगी वहाँ ट्रिक, जहाँ एकदम बेसिक से उठाना होगा कि जैसे आपको बेसिक की नीड हो ही हो, होगी होगी, जैसे जो आप नाइन टेन में पढ़े उस बेसिक से आपको कभी-कभी क्वेश्चन पिक करना पड़ता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि नॉन टेक में भी कुछ कुछ क्वेश्चन अच्छे आ जाते हैं, तो अगर आप हमारे पास टाइम बच जाता है तो आप उस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो। तो मैं आपको डेली एक एक टॉपिक, कल से तो मैं परसेंटेज स्टार्ट करने वाला हूँ, परसेंटेज के बाद प्रॉफिट एंड लॉस, एंड जैसा आप लोग इसके बाद फिर जैसा आप लोग जैसे आप लोग बोलेंगे कि कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है उसके अकॉर्डिंग, और सब में ज़्यादा नहीं होगा, जब सब में तीन से चार अगर जो बड़ी टॉपिक है तो मैक्सिमम पाँच से छः टॉपिक, पाँच से छः वीडियो में पूरा कंप्लीट कर दूंगा और अच्छे से कंप्लीट करूंगा और पूरा ट्रिक के साथ करूंगा और अच्छे से करवाऊंगा कि आपको कोई कहीं पे पढ़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं होगी। अगर आप एक बार यहाँ से पढ़ लोगे ना तो फिर आपको कहीं पे जाने की नीड ही नहीं होगी। तो आप मेरे साथ बने रहना, कुछ ज़्यादा दिन नहीं, मैं आपको पूरे, पूरा ये aptitude का पार्ट मैं मैक्सिमम वन टू टू मंथ में आपको कंप्लीट कर दूंगा।
और उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन, खूब सारे क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवा दूंगा कि आपको कहीं कुछ नीड ही नहीं हो। अब एक बार कहीं भी जाओगे, कोई भी placement के लिए बैठो या कोई भी government exam के लिए बैठो या फिर आज से तीन साल बाद क्यों ना बैठो, लेकिन आपको फिर aptitude खोल के देखने की नहीं होगी। आपकी बेसिक इतनी अच्छी हो जाएगी कि कोई भी एग्जाम में आप ईजिली बैठ सकते हो। फिर आपको समझ में आने लग जाएगा कि aptitude है क्या, कैसे क्या बनते हैं। तो ये मैं आपको इतना करके दूंगा और धीरे धीरे मैं पूरा सारा टॉपिक कवर करूँगा। और मैं यहाँ पे अपने वीडियो को बंद कर तो ऑफ कर, तो मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए सब्सक्राइब कर लें। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि, कि आप अगर जो मेरे साथ बने रहेंगे, मैं ज़्यादा नहीं मांग रहा हूँ आपसे, वन टू टू मंथ मांग रहा हूँ। तो आप जब वन टू टू मंथ में बाद अपने आप को aptitude कंपेयर करोगे या फिर कोई भी कंपनी में बैठोगे तो आपका ऐसा कोई भी कंपनी नहीं होगा या फिर कोई भी जगह नहीं होगी जहाँ पे आपके फर्स्ट राउंड क्लियर नहीं हो। ये मेरी गारंटी है। तो आप मेरे साथ दो महीने के लिए बने रहना और आपकी placement पक्की। Okay, thank you.
Please like and subscribe my channel. Okay, thank you guys.